जय हिंद, welcome to augastu learning. और आज हम लोग Current Affairs टुडे की एक नई श्रृंखला के साथ यहाँ पे उपस्थित हुए हैं, जिसका नाम है भारत और namibia सतत जैव विविधता वन्य जीव संरक्षण। आपको बता दें कि आज की डेट में भारत और namibia चीता और शेर जैसे जानवरों को लेकर के बाघ अभयारण्य की क्षमता को बढ़ाने के लिए और बाघों की संख्या में इजाफा करने के लिए एक सतत जैव विविधता कार्यक्रम में हिस्सा ले रहे हैं। और भारत के एमपी में कूनो वन्यजीव अभयारण्य में बाघों की संख्या को बढ़ाने के लिए एक संविदा पर लोगों का कार्य शुरू हो गया है। तो भारत और namibia जैसे क्षेत्रों में जो बाघों की संख्या में विस्तार करना है, उनको कौन-कौन से प्लान और प्रोजेक्ट की तरह यहाँ लाया जाएगा और कितने बाघों की संख्या बढ़ाने का इजाफा है। तो आने वाले कुछ वर्षों में भारत और namibia के जो बाघ अभयारण्य है, यहाँ पे बाघों की संख्या को बढ़ाया जाना है। उनके पीछे कौन-कौन सी ऐसी बातें जो जैव विविधता से संबंधित हैं या वन्य जीव संरक्षण के संबंधित हैं, उन सभी बातों की परिचर्चा आज हम भारत और namibia जैव विविधता संरक्षण पर करने वाले हैं। तो भारत और namibia वन्यजीव संरक्षण और सतत जैव विविधता समझौता ज्ञापन दोनों देशों के बीच वन्यजीव संरक्षण सतत जैव विविधता उपयोग पर जोर दिया गया है। भारत में चीता परियोजना की दोबारा शुरुआत की गई है ताकि वैश्विक संरक्षण प्रयासों में ऐतिहासिक विकास परक संतुलन में भारतीय योगदान को बहाल किया जा सके, ताकि भारत में चीते को ऐतिहासिक श्रेणी में लाया जा सके। तो चीते को ऐतिहासिक श्रेणी में लाने के लिए ये भारत और namibia वन्यजीव संरक्षण जैव विविधता समझौता पर ज्ञापन हुआ है। इस समझौता ज्ञापन के तहत वन्यजीव संरक्षण और सतत जैव विविधता उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए पारस्परिक लाभप्रद संबंधों के विकास को दिशा दी जा रही है। यह पारस्परिक सम्मान, संप्रभुता, समानता और भारत तथा namibia के सर्वोच्च हितों के सिद्धांतों पर आधारित है। तो यहाँ पे कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो आगे चल के होने वाली हैं, उनकी भी चर्चा करते हैं। भारत और namibia के संदर्भ में अगर बात की जाती है तो भारत संरक्षण सतत जैव विविधता समझौता ज्ञापन की जो मुख्य विशेषताएं हैं उनके बारे में भी जान लेते हैं। तो जैव विविधता संरक्षण जिसमें चीते के संरक्षण पर जोर दिया गया है, इसमें सबसे पहला यही है। साथ ही चीते को उनके पुराने इलाके में दोबारा स्थापित करना है जहां से वो विलुप्त हो गए। तो ये हमारा पहला ज्ञापन पर था। दोनों देशों में चीते के संरक्षण को प्रोत्साहन देने के लिए लक्ष्य के तहत विशेषज्ञता और क्षमताओं को साझा करना है तथा उनका आदान प्रदान करना है, ये दूसरी विशेषता है। अच्छे तौर तरीकों को साझा करके वन्य जीव संरक्षण और सतत जैव विविधता को उपयोग में लाना है। तो यह हमारी तीसरी बातें थी। प्रौद्योगिकियों को अपनाने वन्यजीव इलाकों में रहने वाले स्थानीय समुदायों के लिए आजीविका सृजन, जैव विविधता के सतत प्रबंधन को मद्देनजर कारगर उपायों को साझा करने के माध्यम से वन्य जीव संरक्षण सतत जैव विविधता उपयोग को प्रोत्साहित करना है। इसके साथ ही जलवायु परिवर्तन, पर्यावरण संबंधी शासन विधि, पर्यावरण संबंधी दुष्प्रभाव का मूल्यांकन, प्रदूषण और अपशिष्ट प्रबंधन आपसी हितों के वन्यजीव में सहयोग करेंगे। इसी क्रम में जहां भी प्रासंगिक हो वहां तकनीकी की विशेषता सहित वन्यजीव प्रबंधन में कर्मियों के लिए, मतलब वहां काम करने वाले लोगों को प्रशिक्षण और शिक्षा के लिए भी आदान प्रदान करना है। ये बातें इस बार के Namibia और भारत के जो ज्ञापन हुए हैं उनके ऊपर ये बातें आई हैं। राष्ट्रीय संरक्षण लोकाचार को मद्देनजर रखते हुए चीते का बहुत विशेष महत्व है, तो चीते की कुछ विशेष खासियत भी जान लेते हैं। भारत में चीते की वापसी महत्वपूर्ण संरक्षण नतीजों में बराबर का महत्व रखती है। चीते की बहाली चीतों के मूल प्रकृतवास की बहाली में वर्तमान का काम करेगी, उनकी जैव विविधता के लिए महत्वपूर्ण है और इस तरह जैव विविधता के क्षण व उसमें तेजी होने वाले नुकसान को रोकने में मदद मिलेगी। अन्य बड़े मांसाहारी जंतुओं में चीते के साथ मनुष्यों के हितों का टकराव बहुत कम है, क्योंकि चीता मनुष्यों के लिए खतरा नहीं है तथा वे आमतौर पर मवेशियों के बड़े रेवड़ों पर हमला नहीं करते हैं। तो ये चीतों की विशेष खासियत होती है। इस तरह वन्य जीवों के प्राकृतिक वासों, घास के मैदान, झाड़ियों वाले मैदान और खुली वन इको प्रणालियां की बहाली, उनका बेहतर प्रबंधन भी संभव होगा। साथ ही उन पशुओं का भी शरण करके उनकी संख्या बढ़ाई जाएगी जिनका शिकार चीता करता है। तो ये इसकी विशेष खासियत है। इसी तरह चीते के इलाके में रहने वाली लुप्त प्राय प्रजातियों को भी बचाया जा सकेगा। दूसरी तरफ शिकार करने वाले बड़े से लेकर छोटे जंतुओं तक के क्रम में इको प्रणाली के निचले स्तर पर जहां छोटे जंतुओं का शिकार किया जाता है वहां तक विविधता को कायम रखने तथा बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। ये उसकी अगली खासियत है। इसी क्रम में 10 स्थलों के लिए सर्वेक्षण 2010 और 2022 के बीच किया गया था। भारत में चीते की संख्या को जिन सक्षम स्थानों में कायम करना है और जो इसके लिए फायदेमंद हैं, यह तय करने के लिए IUCN दिशा निर्देशों का पालन किया गया है, जिनमें जनसांख्यिकी, जेनेटिक्स, सामाजिक आर्थिक टकराव और आजीविका के मद्देनजर प्रजातियों को ध्यान में रखा गया है। इसकी विशेष खासियत है। इन सब के आधार पर देखा गया कि मध्य प्रदेश का कूनो राष्ट्रीय उद्यान चीते के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। आपको बता दें कि हमारे पूरे भारत में सबसे ज्यादा अगर चीते की, टाइगर की संख्या, बाघों की संख्या है तो हमारे कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में पाई जाती है।
वहां प्रबंधन संबंधी हस्तक्षेप न्यूनतम है, क्योंकि एशियाई शेरों को दोबारा कायम करने के लिए इस संरक्षित क्षेत्र में बहुत निवेश किया गया है। तो ये भारत सरकार की अपनी योजना और परियोजना में है। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए चीते की मौजूदगी दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, Namibia, बोत्सवाना और जिम्बाब्वे में है, जहां प्रासंगिक परिस्थितिकीय जलवायु विविधता में रहते हैं। इसके मॉडल पर भारत में चीते के लिए स्थान बनाया जा रहा है। इसके तहत चीते के लिए ऐसा माहौल तैयार किया जाएगा जो उससे अधिक से अधिक अनुकूल हो। विश्लेषण से पता चलता है कि दक्षिणी अफ्रीका के जिस वातावरण में चीते रहते हैं उसे देखते हुए भारत का कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश उनके प्राकृतिक वास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीते को स्थापित करने की कार्य योजना IUCN के दिशा निर्देशों के आधार पर विकसित की गई है। ये इसकी विशेष खासियत है। कूनो राष्ट्रीय उद्यान की वर्तमान क्षमता अधिकतम 21 चीतों की है। एक बड़ा इलाका बहाल हो जाने के बाद वहां 36 चीतों को रखा जा सकता है। शिकार किए जाने वाले जंतुओं की उपलब्धता को बढ़ाकर कूनो राष्ट्रीय वन प्रखंड 1280 वर्ग किलोमीटर का शेष हिस्सा भी इसमें शामिल किया जा सकता है। भारत में चीते को दोबारा स्थापित करने संबंधी वित्तीय और प्रशासन समर्थन पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय NTCA के जरिए करेगा। वर्ष 2020 में सर्वोच्च न्यायालय के दिशा निर्देशों के अनुरूप भारत में चीते को दोबारा स्थापित करने का कार्य पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन national tiger conservation authority NTCA कर रही है तथा उसका मार्गदर्शन सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नामित विशेषज्ञ समिति कर रही है। तो आपको बता दें कि 2020 में सर्वोच्च न्यायालय का ये आदेश था कि भारत में चीतों की संख्या को बढ़ाया जाए और उसी क्रम में आज भारत और Namibia के ऊपर एक ज्ञापन समझौता हुआ है, जिसके तहत भारत में आने वाले दिनों में कूनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में चीतों की संख्या को बढ़ाया जाना है। तो आज Current Affairs टुडे की नई श्रृंखला में यहीं तक। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में नए तथ्य और नए विश्लेषणों के साथ। तब तक के लिए augastu learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।